एस्ट्रो गुरु चैनल के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मेरे एक दर्शक ने निवेदन किया है कि गुरुजी एक वीडियो चांडाल योग पर, गुरु चांडाल योग पर भी बना दीजिए। सो मैं आज वही वीडियो आपको बताने जा रहा हूँ। यदि आपको चैनल पे अच्छा लगता है आना, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आप बराबर देख रहे हैं चैनल तो आपको धन्यवाद। पूरा वीडियो आखिरी तक अवश्य देखें ताकि हमारी हर बात को आप समझ सकें। ये मेरा प्रयास होता है कि मैं आपका समाधान कर सकूं। तो चलिए हम चलते हैं, एक चार्ट ले लेते हैं। जैसे कि आपने देखा, हमने मेष लग्न का चार्ट ले लिया। प्रायः हम मेष लग्न का चार्ट ही लेते हैं क्योंकि ये काल पुरुष के कुंडली से मिलता जुलता चार्ट है। अब हम इस पे आपको चिन्हित करते चले जाएंगे गुरु चंडाल योग का प्रभाव किन किन ग्रहों में, किन किन घरों में, किन ग्रहों के कारण गुरु चंडाल योग बनता है। पहले तो हम यह बताएंगे कारण, उसके बाद फिर लास्ट में आपको वीडियो बना करके देंगे जो होगा निवारण उपाय, क्योंकि हमारे दर्शक उपाय के बारे में भी बहुत ज़्यादा कहा करते हैं। सो खैर हम उपाय का वीडियो भी आपको बनाकर ज़रूर देंगे। तो चैनल पर आइए हम देखते हैं गुरु चांडाल योग की कुंडली। वैसे सत्य कहूँ तो जन्म कुंडली में गुरु चांडाल योग को बुरा बताया गया है और है भी बुरा। चांडाल का मतलब क्या होता है? स्वभाव में उग्रता। उस व्यक्ति में चंडाल चढ़ जाता है जिसके ऊपर गुरु और राहु की युति होती है, और जिस जगह पर यह युति होगी उस घर को तो विशेष तौर से प्रभावित करता ही करता है। जिस जातक की कुंडली में ये योग होता है उसके जीवन में कहीं ना कहीं उथल-पुथल बनी रहती है और ऐसा जातक कभी भी एक जगह स्टेबल नहीं हो पाता। लेकिन अगर आपकी कुंडली में यह योग है तो इससे घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। पहले जान लेते हैं कि यह योग क्या होता है और इसका प्रभाव जीवन में पड़ता क्या है, कैसे बनता है गुरु चांडाल योग। तो जन्म कुंडली के अंतर्गत किसी भी भाव में बृहस्पति के साथ यदि राहु युति कर रहा हो, बैठा हो, तो ऐसी युति को कहते हैं गुरु चंडाल योग। और कुछ ज्योतिषियों का ऐसा भी मानना है कि अगर गुरु के ऊपर राहु की दृष्टि हो और तब भी ये गुरु चंडाल योग बनता है। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। अगर राहु की डिग्रियां कम हैं और बृहस्पति की डिग्रियां ज़्यादा हैं तो ये चंडाल योग का प्रभाव कम कर देगा। वैसे राहु जिस भी ग्रह के साथ युति करता है तो उस ग्रह को ग्रहण लगा देता है, ऐसा मानना है, सत्य भी है। सूर्य के अगर साथ बैठेगा राहु तब भी प्रभाव डालेगा, ग्रहण लगाएगा। मंगल के साथ बैठेगा तो मंगल चंडाल योग बता दिया जाता है। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर नुकसानदेह है कोई योग तो बृहस्पति और राहु की युति का होना इकट्ठे। अब इस योग का प्रभाव क्या होता है, कुप्रभाव क्या होता है? दरअसल इस योग का प्रभाव पढ़ाई लिखाई पर, पैसा रुपया और ख़ास तौर से चरित्र के ऊपर होता है। ऐसा व्यक्ति जिसके ऊपर गुरु चंडाल योग होता है, अपने बड़े बुजुर्गों का कहना नहीं मानता, यानी उनकी बात का निरादर करता है। एवं ऐसे व्यक्ति को जिसके ऊपर गुरु चंडाल योग होता है, श्वास रोग, कास रोग, पेट रोग इत्यादि होते हैं। मेष, वृष राशि, सिंह राशि, कन्या, वृश्चिक, कुंभ, मीन, ये जो राशियां होती हैं इनके ऊपर अगर बृहस्पति के साथ राहु बैठा है तो इनके ऊपर यह प्रभाव अधिक पड़ता है। अब मैंने पहले ही कह दिया है कि डिग्रियां जरूर देख लेना, तब कोई निर्णय लेना, ऐसे नहीं कह देना गुरु चंडाल योग। तो ये अगर मान लीजिए गुरु चंडाल योग आपके लग्न में बैठा है तो लग्न को प्रभावित करेगा, धन पे बैठा है तो धन को प्रभावित करेगा, मित्र के घर में बैठा है तो मित्र के, यानी जिस भी घर में बैठा है उस रिश्ते को प्रभावित जरूर करता है। हम्म? लग्न में बैठा है मान लीजिए गुरु और राहु, तो इस जातक का जो करेक्टर होता है उसके ऊपर प्रभाव डालता है, चरित्र के ऊपर इसका गलत को प्रभाव पड़ता है, कलंक लगाता है और ऐसे व्यक्ति का समाज में वाद विवाद, झगड़ा झंझट हुआ करता है। अगर देखा जाए जिसे चतुर्थ भाव में बैठ जाए बृहस्पति और राहु, तो ये घर भूमि अर्थात जमीन जायदाद का, मकान का होता है, परिवार, माता, वाहन। और ऐसे व्यक्ति को अगर चौथे घर में बृहस्पति राहु इकट्ठे ही गुरु चंडाल योग बना रहा है तो अपने जन्म स्थान पे रहने का सुअवसर नहीं मिलता और ये एक जगह स्टेबल नहीं रह पाता। अब यही अगर गुरु चंडाल योग पांचवें घर में चला जाए तो पुत्र का प्रभाव, पुत्र का स्वभाव विपरीत हो जाता है। ऐसे व्यक्ति के पास शिक्षा दीक्षा की भी अगर है भी, शिक्षा दीक्षा पढ़ा लिखा है भी, तब भी क्रुद्ध हो जाएगा बात बात में और वह धन का संरक्षण नहीं कर पाएगा एवं धर्म जरूर करेगा पर प्रदर्शन करेगा, दिखावा करेगा। और बड़े भाइयों से, बड़ी बहनों से, बड़े बुजुर्गों से बनने नहीं देगा और ऐसे व्यक्ति को पुत्र का सुख पुत्र होते हुए भी नहीं मिल पाता। इस व्यक्ति का पुत्र भी क्रोधी स्वभाव का, जिद्दी स्वभाव का हो जाता है। अगर सातवें घर में चला जाए बृहस्पति राहु के साथ, तो सातवां घर आप जानते ही हैं पत्नी का होता है। ये खास तौर से सातवां घर पार्टनर का होता है, बिजनेस पार्टनर का भी होता है। गुरु चांडाल योग के रहते यदि आप किसी भी व्यक्ति के जन्म कुंडली में गुरु चांडाल योग है सातवें घर में, तो बिजनेस साझे में कतई न करें। दूसरी बात, पत्नी के घर पे बैठा होने के कारण पत्नी के स्वभाव में भी इसका असर पड़ेगा और ऐसे व्यक्ति का प्रभाव पत्नी के ऊपर गलत पड़ेगा। अतः इस व्यक्ति को पत्नी का सुख नहीं मिल पाएगा। इसी तरह से अगर दसम घर में बैठा हुआ है बृहस्पति, तो ऐसी अवस्था में चूंकि ये नौकरी का, व्यवसाय का घर है, तो इसमें उसको परेशानियां, मुसीबतें झेलनी पड़ेंगी। व्यापार में व्यापार चलेगा नहीं सही तरीके से। पिता का घर है तो पिता की बीमारियों से परेशानी रहेगी, स्वयं के पीठ की रीढ़ में दर्द रहेगी, पीठ में पीड़ा रहेगी। गुरु चंडाल योग अगर दसवें घर में है। इसी तरह ग्यारहवें घर में होने पर बड़े भाइयों का, आमदनी का घर बिगाड़ेगा। बारहवां घर शयन कक्ष कहा जाता है, शयन सुख कहा जाता है। बारहवें घर में है तो भी पत्नी का सुख नहीं लेने देगा, शयन सुख नहीं लेने देगा, नींद का सुख नहीं लेने देगा। अर्थात ऐसे व्यक्ति को जिसका गुरु चंडाल योग बारहवें घर में हो, तो पहली बात ध्यान रखें कि वहाँ पर जहाँ सोते हैं आप, ख़ास तौर से इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ों को जो खराब हो गई हो कतई मत रखें। बृहस्पति के प्रभाव को वहाँ बढ़ा दें। कोई धार्मिक ग्रंथ पीले कपड़े में करके रख दें तो शयन कक्ष में अच्छी नींद आप ले सकते हैं। रात को सोते समय पानी अपने सिरहाने रख लें, पानी में थोड़ा सा गुड़ डाल लें ताकि वो गुड़ अमृत की तरह आपको सुबह पीने में काम देगा। आप उसको पी जाएं सुबह, तो इससे आपका अनिद्रा का प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ पाएगा। खैर, विशेष तौर से हम आपको बताते हैं गुरु चांडाल के उपाय क्या हैं। निरंतर याद रखिए, बृहस्पति को पुष्ट करना है। अपने मस्तक पर केसर का या अष्टगंध का तिलक अवश्य लगाएं, मतलब माथे पे चंदन तिलक जरूर लगाएं, क्योंकि कहते हैं लक्ष्मी तिष्ठति सर्वदा, जो माथे पे चंदन लगाता है उसके पास लक्ष्मी रहती है। और एक उपाय, बृहस्पतिवार के दिन या जिस राशि में राहु बृहस्पति बैठा है उस वार में जाकर के मछलियों को, जो काले उड़द होते हैं, उनको मछलियों को खिलाएं। और प्रत्येक बृहस्पतिवार को व्रत रखें, पूर्ण रूपेण गुरुवार का व्रत रखें, केले के वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं, कथा करें, प्रसाद खाएं, भगवती दुर्गा का सप्तशती का पाठ भी कर सकते हैं। और हमेशा अपनी बड़े उम्र वाली को माँ की दृष्टि से, बराबर की उम्र वाली को बहन, छोटी उम्र वाली को बेटी माने और प्रत्येक कन्या के पैरों को हाथ लगाएं। इससे आपके ऊपर गुरु चंडाल का प्रभाव नहीं पड़ पाएगा। यदि बृहस्पतिवार के दिन राहु का नक्षत्र पड़ जाए तो उस दिन राहु के मंत्र का जप करने से भी यह प्रभाव शांत कर देता है। राहु के नक्षत्र कौन से हैं? स्वाति है, आर्द्रा नक्षत्र है और शतभिषा नक्षत्र है। यदि बृहस्पतिवार को दिन पड़ जाते हैं तो ओम रांग राहवे नमः मंत्र का जप 108 बार करें, चौमुखी दीपक जला लें। तिल का तेल जला सकते हैं, सरसों के तेल का जला सकते हैं, या फिर निरंतर दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। यदि आपका, आपकी राशि धनु है, मीन है, मकर है, तो आप पुखराज धारण कर सकते हैं। इससे आपके ऊपर गुरु चांडाल योग का प्रभाव कुप्रभाव नहीं देगा। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो में कुछ समझ में आया होगा। गुरु चंडाल योग के इस वीडियो को बहुत बड़ा लंबा ना करते हुए हम यहीं पर विराम देते हैं। आप सब लोगों से लेते विदा। अगले वीडियो में हम पुनः मिलेंगे। ऐसे ही आप अपने हमें सुझाव देते रहें। हम आपके कहने के अनुसार वीडियो के प्रत्येक विषय पर निगाह जरूर डालते रहेंगे। तो चलिए लेते हैं विदा। आप सभी लोगों का दिन रात मंगलमय हो, सुखमय हो जीवन। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। हृदय से नमस्कार।